Hello everyone, welcome back to another video. और आज के वीडियो में अपन बात करेंगे cell साइकिल के बारे में। इससे पहले के वीडियो में मैंने सब कुछ डिस्कस कर लिया है, जो cell का जो basic था और cell ऑर्गेनल्स थे उन सब के बारे में अपन डिस्कस कर चुका हूँ मैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँगा, वहाँ से जाके आप उसको देख सकते हो। तो cell साइकिल की बात करेंगे उससे पहले अपनी एनसीईआरटी में ये डायग्राम दिया हुआ है, इससे मैं आपको एक समझाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से अपन इसमें पढ़ने वाले हैं और किस किस फेज में क्या-क्या होने वाला है। तो इस डायग्राम को ध्यान से देखना और इसको समझने की कोशिश करना आप। अगर ये डायग्राम समझ में आ गया तो उसके बाद कुछ भी नहीं है, अपन को सिर्फ स्टोरी के रूप में याद रखना है, वो अपन आगे करेंगे। लेकिन एक बार इस डायग्राम को अपन आपको ध्यान से देखना होगा। इस डायग्राम में बताया हुआ है कि एक cell किस टाइप से डिवाइड करती है और इसमें कौन-कौन सी स्टेजेस प्रेजेंट होती है। तो सबसे पहले इसके जो cell division होता है इसको दो टाइप में डिवाइड किया गया है अपनी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, एक तो इंटरफेज और एक होती है एम फेज। तो इंटरफेज के अंदर तीन स्टेजेस आती हैं, एक तो जी वन, फिर एस और एक आती है जी टू। एम फेज के अंदर यहाँ पर जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड होगा, उसके बारे में अपन एक एक करके बात करेंगे। तो जी वन फेज, तो सबसे पहले जी वन में क्या होता है, एस में क्या होता है और जी टू में क्या होता है, तो अपन डिस्कस करेंगे इंटरफेज के अंदर। तो बात करते हैं इंटरफेज में जब कोई cell डिवाइड होती है तो उसका 95% टाइम जो है वो इंटरफेज स्टेज के अंदर वो ले, लेती है कोई cell. वो इसलिए क्योंकि cell इस cell डिवाइड होने के लिए रिक्वायर्ड जो चीज़ें हैं उनको पहले एक्टिव करेगी, पहले उनको कलेक्ट करेगी कि एक cell को डिवाइड होने के लिए जिस जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो सब पहले वो cell इकट्ठा करेगी, उसके बाद ही तो वो डिवाइड हो सकती है, ताकि दोनों cell एकदम सिमिलर हों। आती है बात समझ में? तो इस इंटरफेस के अंदर cell हर वो चीज़ पहले इकट्ठी इकट्ठी करेगी जिस जिस चीज़ की और cell division में ज़रूरत होगी। तीन जो स्टेजेस हैं ये G one S, G one S और जी टू, इसमें सब में अलग-अलग में अलग-अलग चीज़ें होंगी। तो जी वन में सबसे पहले होने वाला है कि cell मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है, इसके अंदर एक्टिव होगी तभी तो आगे करती रहेगी, ठीक है। और cell, cell जो है कंटिन्यूसली ग्रो करती रहती है, cell बढ़ती रहती है, ठीक है। एस फेज के अंदर क्या होगा कि डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, यानी कि अगर डीएनए का रेप्लिकेशन होगा क्रोमोसोम कुछ का कुछ भी नहीं होगा, यानी कि क्रोमोसोम अगर चार हैं तो वो आगे भी चार ही रहेंगे जब जी टू के अंदर जाएंगे। लेकिन अगर डीएनए इसमें चार हैं तो अगर वो पाँच होंगे या फिर छः होंगे या फिर सात होंगे अगर, तो वहाँ पर ज़रूर चेंज होगा जब cell जी टू स्टेज में जाएगी। एस फेज में डीएनए बनेगा, इसका वजह से जी टू में जब जाएगी तो क्रोमोसोम का जो डीएनए का नंबर है वो ज़्यादा ही रहेगा एस फेज के मुकाबले।
ठीक है, जब cell जो है, जब cell ग्रो करते करते जी टू स्टेज में पहुंचेगी तब वहाँ पर डीएनए की संख्या ज़्यादा होगी पहले के मुताबिक। ठीक है, एस स्टेज के अंदर डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, यानी कि डीएनए अपने नंबर में इंक्रीज करेगा, बाकी क्रोमोजोम में कोई चेंज नहीं आएगा। ध्यान से सुनना इस बात को कि क्रोमोजोम में कोई चेंज नहीं आएगा, क्रोमोजोम सेम रहेंगे, लेकिन डीएनए यहाँ जी टू स्टेज में जाएंगे तो ज़्यादा होगा, उसकी मात्रा ज़्यादा होगी। एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन हो जाएगा। फिर जी टू स्टेज में क्या हो गया कि जी टू स्टेज में प्रोटीन सिंथेसिस होगी, जी टू स्टेज में प्रोटीन सिंथेसिस होगी और cell जो है ग्रो करना तो कंटिन्यूसली जारी रखेगी। तो ये बात हुई अपने इंटरफेज की। तो इस टाइप से करते करते इंटरफेज में 95% टाइम लगता है। और अब बात आती है चेक पॉइंट्स भी अपने एग्जाम में पूछते हैं। तो अगर जी वन स्टेज के, जी वन स्टेज और एस के बीच में, जी वन और एस के बीच में फर्स्ट चेक पॉइंट प्रेजेंट होता है। अगर cell एक बार यहाँ से निकली तो वो ज़रूर डिवाइड होगी। आती है बात समझ में। दूसरा चेक पॉइंट आता है कि एम फेज और जी टू, जी टू होती है उसके बीच में प्रेजेंट होता है। आती है इतनी बात समझ में। देखो यहाँ पे मैंने सारे पॉइंट लिखे हुए हैं कि cell जी वन स्टेज के अंदर cell मेटाबॉलिकली एक्टिव रहती है और cell कंटिन्यूसली ग्रो करती रहती है। अब मैंने बताया था कि cell ग्रो क्यों करेगी, क्योंकि cell ग्रो करेगी, cell ग्रो करेगी तभी तो वो बढ़ेगी, बढ़ेगी तभी तो न्यूक्लियस का जो उस पर कंट्रोल है वो नहीं रह पाएगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था जब cell के बारे में बात कर रहे थे कि cell डिवाइड तभी करती है जब न्यूक्लियस का अपने सिस्टम, अपनी cell के ऊपर कंट्रोल नहीं होता है। मैंने एक माता पिता के दो बच्चे थे और एक माता पिता के पाँच छः बच्चे थे, उसका एग्जाम्पल देके मैंने आपको समझाया था कि कौन अच्छे, अच्छा कंट्रोल अपनी फैमिली पे कर सकता है। तो वही बात है कि cell अगर कंटिन्यूसली ग्रो करेगी, ग्रो करेगी तो न्यूक्लियस का कंट्रोल उसके ऊपर धीरे धीरे कम होता रहेगा और कम होता रहेगा तो वो एक टाइम ऐसा आएगा कि cell इतनी ग्रो कर जाएगी कि न्यूक्लियस का कंट्रोल उसके ऊपर से ख़त्म हो जाएगा, तो उसको डिवाइड होना ही पड़ेगा। आती है बात समझ में। इसलिए cell ये ग्रो कर रही है, ग्रो कर रही है और एस फेज के अंदर क्या होगा, डीएनए रेप्लिकेशन होगा। मैंने बताया था कि एस फेज में क्रोमोजोम नहीं बढ़ते हैं, सिर्फ डीएनए बढ़ेगा। तो क्रोमोजोम अगर टू सी है तो जी टू स्टेज में भी टू सी ही रहेगा। अगर डीएनए है, डीएनए अगर टू डी है तो यहाँ पर जाते हुए जी टू स्टेज में वो फोर डी हो जाएगा। आती है बात समझ में। और जी टू स्टेज के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस होती है, ये लाइनें याद रख लेना, एग्जाम में एच टीज पूछते हैं। और cell ग्रो कंटिन्यूसली रखेगी, cell ग्रो रखेगी तभी तो अपना डिवाइड हो पाएगी cell. बात आती है एम फेज की। इंटरफेज की बात कर ली अपने 95% टाइम ये लेती है और 5% का टाइम लेती है एम फेज। एम फेज को चार टाइप से डिवाइड किया हुआ है, एक तो प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। इसको याद कैसे करेंगे अपन, याद रख लेना पी एम टी। अपनी जो नीट है अपनी जो neet exam है वो पहले पीएमटी हुआ करती थी, पीएमटी प्री मेडिकल टेस्ट, और अब इसका नाम दे दिया गया है नीट। तो इससे याद रखेंगे, प्री से याद रखेंगे प्रोफेज, एम से याद रखेंगे मेटाफेज, और इसके बीच में ए याद रख लेना P M A T, P M T, ठीक है। इसके अंदर ए डाल लेना कि एनाफेज और टीलोफेज, ठीक है। इस तरीके से अपन को याद रह जाएगा ये कि किस तरीके से ये है। तो प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, सारी ये कैरियोकाइनेसिस होगा। कैरियोकाइनेसिस यानी कि न्यूक्लियस ही तो डिवाइड हो रहा है, क्योंकि न्यूक्लियस ही तो कंट्रोल कम, न्यूक्लियस ही तो cell पे कंट्रोल करता है, और अगर न्यूक्लियस का कंट्रोल कम हो गया तो ऑब्वियसली सी बात है न्यूक्लियस को बढ़ना पड़ेगा ताकि वो कंट्रोल कर पाए। आती है बात समझ में? तो और ये सब एम फेज के बाद में आती है साइटोकाइनेसिस, यानी कि cell डिवाइड हो जाएगी। जब न्यूक्लियस दो हो जाए, बहुत कम सेलों के अंदर एक से ज़्यादा न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, मैक्सिमम cell के अंदर एक ही न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। तो अगर न्यूक्लियस यहाँ पर डिवाइड हो रहा है तो न्यूक्लियस डिवाइड होगा तो फिर साइटोकाइनेसिस होगा, तो इससे दो cell बन जाएगी, इससे cell division हो जाएगा। आती है इतनी बात समझ में? और इस तरीके से अपनी cell को अपन स्टडी करेंगे। एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है, तो ये जी, जी जीरो स्टेज भी बोलते हैं इसको, जी नोट भी बोलते हैं, जी जीरो स्टेज भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं क्यूसेंट स्टेज। क्यूसेंट स्टेज यानी कि cell यहाँ पे मेटाबॉलिकली तो एक्टिव रहती है लेकिन cell डिवाइड नहीं होती। कहने का मतलब यहाँ ये है कि ये फर्स्ट चेक पॉइंट है, मैंने बताया था कि अगर फर्स्ट चेक पॉइंट से अगर कोई cell निकलती है तो वो डिवाइड होगी होगी। अगर यहाँ पर जी वन से कोई cell, अगर cell ग्रो कर रही है उसके अंदर अगर यहाँ पर कोई गड़बड़ी हो जाती है cell division के सामान जो इकट्ठा कर रही है cell, अगर उसमें कोई गड़बड़ी होती है, अगर cell को पता लगता है कि इसमें किसी न किसी चीज़ की कमी है, तो वो cell जो है, ये जो जी नोट स्टेज है, यहाँ से इस cell को आगे नहीं जाने देती, इस division को आगे नहीं जाने देती, वो इसको बाहर कर देती है कि ये cell division में नहीं जा सकती। क्यों है? यानी कि इनसफिशियंट मटेरियल होने की वजह से इस cell को हम आगे नहीं जाने दे सकते। ये फर्स्ट चेक पॉइंट साहब बोलते हैं कि जी नहीं साहब, हम आपको आगे नहीं जाने देंगे क्योंकि यहाँ पर आपके पास कुछ ना किसी चीज़ की कमी है, तो ये cell डिवाइड नहीं कर सकती। तो वो cell निकल यहाँ पे जी वन से निकल कर जी नोट में चली जाती है, तो जी नोट में चली जाती है, इसीलिए इसको जी जीरो स्टेज बोलते हैं कि यहाँ से ये डिवाइड नहीं हो सकती, लेकिन cell तो एक्टिव है ना। इतनी बात समझ में आती है कि अगर cell में कोई गड़बड़ी होती है, अगर cell में पर्याप्त संसाधन नहीं है, तो वो cell जी जीरो जी वन से निकलकर जी जीरो में चली जाएगी, यानी कि यहाँ पर cell डिवाइड नहीं होगी, उस स्टेज में चली जाएगी। आती है बात इतनी समझ में। अब इसकी, इसके अंदर cell तो एक्टिव है ही ना, cell एक्टिव है क्योंकि उसके पास सामान नहीं था डिवाइड होने का, इसलिए वो आगे नहीं जा सकी, अदरवाइज वो है तो एक्टिव ही।
तो इस क्यू नोट को बोलते हैं जी नोट स्टेज या फिर क्यूसेंट स्टेज इसको बोलते हैं। तो इसके अंदर जो है cell मेटाबॉलिकली एक्टिव, मैंने कहा था कि cell एक्टिव तो रहेगी क्योंकि उसके अंदर सिर्फ सामान्य तो कम था, तो cell एक्टिव रहेगी और प्रोलिफ्रेशन एब्सेंट होगा, यानी कि प्रोली-, आगे प्रोलिफरेट वो नहीं कर सकती क्योंकि संसाधन कम है। इसका एग्जाम्पल अपने एनसीईआरटी में दिया हुआ है हार्ट cell. आती है बात समझ में। और अपने एनसीईआरटी में एग्जाम्पल और दे रखा है कि अपनी ह्यूमन की जो cell होती है वो डिवाइड होने में ट्वेंटी फोर आवर्स का टाइम लेती है, ट्वेंटी फोर आवर्स का टाइम लेती है। इसमें लगभग वो तेईस, तेईस जो घंटे होते हैं वो सिर्फ इंटरफेज में वो अपना ख़त्म कर देती है, बाकी के जो बचा हुआ एक घंटा है उसमें वो cell डिवाइड होती है, एम फेज से गुजरती है। और अपनी एनसीईआरटी में एक एग्जाम्पल और दिया हुआ है ईस्ट। ईस्ट जो है सिर्फ नाइन्टी मिनट के अंदर डिवाइड हो जाती है कंप्लीट cell. आती है बात समझ में। तो के वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे माइटोसिस के बारे में। Thank you.